अच्छा, प्ले स्टोर पर कई सारी एप्लीकेशन हैं जो कि आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी के साथ में पूरी तरह लिंक्ड हैं, वो अच्छे तरीके से काम कर रही हैं। अभी रिसेंटली एक एप्लीकेशन है क्रेडिट बी, उसको लेकर के एक मैम है जिनका नाम मंजू है, उन्होंने मुझे बताया उन्होंने क्रेडिट बी से लगभग तीन चार महीने पहले पैंसठ हजार रुपए का लोन लिया था, जिसकी वो एक ईएमआई डिफॉल्ट कर चुकी हैं और एक ईएमआई डिफॉल्ट होने पर उनको एक कॉल आया है जिसमें कि ये कहा जा रहा है आपके माता-पिता के बैंक अकाउंट से पैसा काट लिया जाएगा, आपके माता-पिता का नाम ये है, आपके माता-पिता का नंबर ये है। अब वो पूरी तरीके से चिंतित है, क्या ऐसा पॉसिबल है, क्या ऐसा हो सकता है। हालाँकि उनकी चिंता तो हमने पूरी तरह से उसी वक्त दूर कर दी थी जब उन्होंने मैसेज किया था। अगर आप भी परेशान हैं और आपने भी क्रेडिट बी लोन एप्लीकेशन के माध्यम से लोन लिया है, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल जाएगी। अगर आपके मन में भी ऐसा कोई डर है कि आपके माता-पिता के अकाउंट से बैलेंस कटेगा या नहीं कटेगा, आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आपने वीडियो स्किप कर दी, जो भी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जा रही है आप हंड्रेड परसेंट मिस कर देंगे। अगर आप पहली बार हमारे YOUTUBE CHANNEL पर आए हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन लेकर के आते रहें, यूजफुल इंफॉर्मेशन लेकर के आते रहें, आप हमारे YOUTUBE CHANNEL को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी वीडियो हमारे द्वारा लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए ज्यादा वक्त ना लेते हुए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा आज का वीडियो। एक्चुअली दोस्तों, ये जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पर, आपको लोन तो इजीली दे देती हैं, आपसे हाईएस्ट इंटरेस्ट वसूलती हैं और अगर आपसे थोड़ी सी देरी हो जाए लोन चुकाने में तो आपके ऊपर बहुत ज्यादा हाईएस्ट पेनल्टी भी ये लोग लगा देते हैं। अगर आप भुगतान ना करो तो आपके रिलेटिव को कॉल जाती है, आपके परिवार वालों को कॉल जाती है और भी कई सारी दिक्कत परेशानी आपको फेस करनी पड़ती है। आपके रिलेटिव परिवार वालों को कॉल कैसे चली जाती है, वो ऐसे चली जाती है, जब भी आप इन एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो तो डाउनलोड करने के बाद में जैसे एप्लीकेशन इंस्टॉल होती है, आप ओपन करते हो तो आपसे परमिशन मांगी जाती है, आप सभी परमिशन अलाउ अलाउ कर देते हो तो एक परमिशन होती है कॉन्टैक्ट की, वो भी इनके पास में चली जाती है, उसके आधार पर ये आपके कॉन्टैक्ट वगैरह को देख लेते हैं। उदाहरण के लिए मैं एक जैसे मान लीजिए डेवलपर हूं और मैंने एक एप्लीकेशन डेवलप की, तो उस एप्लीकेशन को अगर आप इंस्टॉल करते हैं और मुझे सारी परमिशन देते हैं, मतलब जो मैंने एप्लीकेशन बनाई है उसको आपने सारी परमिशन दे दी, तो आपका एक्सेस मुझ तक पहुँच जाएगा। सिंपल फंडा ये होता है। अब देखिए अकाउंट से पैसे डिटेक्ट करने की ये जो बात आपको कही जा रही है, देखिए ऐसा नहीं होता है। अगर आपने लोन लेते समय कोई ईसीएस एक्टिवेट करके रखा है तो पैसा उसी अकाउंट से कटेगा जिससे आपने ईसीएस एक्टिव करके रखा है, जिससे आप ऑटो डेबिट ईएमआई देना चाहते हो। अदरवाइज किसी की इतनी औकात नहीं है आपके माँ-बाप के अकाउंट से, आपके रिश्तेदार के अकाउंट से पैसा एप्लीकेशन वाला काट सके। ठीक, ये आपको बात अच्छे तरीके से समझ जानी है, ऐसा नहीं होगा। अब चाहे इसमें कोई क्रेडिट भी ऐसा बोल रही है या फिर कोई मनी व्यू के एजेंट ऐसा बोल रहे हैं, मोबीक्विक के बोल रहे हैं या फिर एम पॉकेट के बोल रहे हैं, कोई दिक्कत परेशानी ऐसी आपको नहीं आएगी। देखिए ये जो एप्लीकेशन है आरबीआई ऑथराइज तो ये होती है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। मतलब इनकी जो एनबीएफसी होती है वो आरबीआई ऑथराइज होती है और जब एनबीएफसी आरबीआई ऑथराइज है तो ये भी पूरे तरीके से सही है। अब क्या है, अगर आपने इनसे लोन लिया है तो आप कोशिश करें इनका पैसा देकर के अपना पीछा छुटा लें। अगर रुपया पैसा नहीं है तो इंतजार करें, जब आपके पास में रुपया पैसा आ जाए आप पे कर देना, ठीक है ना। बाकी ऐसी कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होने वाली, ये सिर्फ आपको डराते हैं, धमकाते हैं। कई बार तो लोगों को ये बताते हैं लोग कि आरबीआई का रूल है, ये आरबीआई ने ऐसे कर दिया, माता पिता के अकाउंट से पैसा कट जाएगा आपके अगर आप लोन नहीं चुकाते हो। तो भैया माता पिता ने कौन सा तुम्हें अपना अकाउंट नंबर दे रखा है जो तुम काट लोगे, माता पिता ने कौन सा एसीएस एक्टिवेट करके रखा है। तो ये सब ढकोसलेबाजी है, आपको डराने का फंडा है और कुछ नहीं है। इससे ज्यादा कोई आपको डरने की जरूरत नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है। आप एकदम बेफिक्र रहें, टेंशन फ्री रहें। अगर कोई दिक्कत हो रही है, कोई परेशानी हो रही है, आप चाहते हैं हम आपको बेहतर तरीके से गाइड करें, तो देखिए वैसे तो वीडियोस में बेहतर तरीके से गाइड कर दिया जाता है, लेकिन एग्जैक्ट केस के अकॉर्डिंग ही सलाह दी जाए तो ज्यादा बेटर है। तो आप एक काम कर सकते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आएगा, यहाँ पे आपको अपनी प्रॉपर डिटेल देनी है, जैसे आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर प्लस आपका जो एग्जैक्ट इशू है वो बताना है, और आपको बताना है कि आपको टेलीफोनिकली अपॉइंटमेंट चाहिए। अगर आपकी लोन राशि पचास हजार रुपए से ऊपर है तो आपको टेलीफोनिकली अपॉइंटमेंट का चार्ज पे करना पड़ेगा, ठीक है। अभी थोड़ा डिस्काउंट चल रहा है, अच्छा खासा मिनिमम अमाउंट पर हेल्प मिल जाएगी, बहुत कम अमाउंट में अच्छी खासी हेल्प मिल रही है। अगर पचास हजार रुपए से नीचे का लोन है तो बिल्कुल भी व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना करें, आप कमेंट कर दें या फिर इंस्टा का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टा पे जाइए और हमें डीएम कर दीजिए, आपका जो इशू है उस पर वीडियो आ जाएगी, या फिर एक्स पे जाइए, एक्स पे जाकर के हमें डीएम कर दीजिए, हमें टैग करते हुए एक्स पर आप हमें ट्वीट कर दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी। बट ध्यान रखें पचास हजार रुपए से ऊपर के लोन पर ही व्हाट्सएप पर संपर्क करें, अदरवाइज आप संपर्क करेंगे तो आपको कोई हेल्प नहीं हो पाएगी, ठीक है ना। अब आप मुझे आगे दीजिए, फिर मिलता हूँ किसी और वीडियो में। आशा करता हूँ आपकी जो क्वेरी है वो पूरी तरह से क्लियर हो गई होगी। Thank you.